BA part first के पेपर सेकंड में आज हम लोग पढ़ेंगे भारतीय राजनीतिक विचारक मनु। मनु का परिचय और राज्य की उत्पत्ति का सिद्धांत। भारतीय चिंतन में मनु का एक महत्वपूर्ण स्थान है। ऐसा माना जाता है कि मनु मानवीय सभ्यता के प्रवर्तक हैं। भारतीय साहित्य उसे बहुत महत्व देता है। शतपथ ब्राह्मण में जल प्लावन यानी जल प्रलय की घटना का उल्लेख किया गया है और उसके माध्यम से ये बताया गया है कि प्रलय के बाद केवल मनुष्यों में मनु शेष बचे थे और वही जो सभ्यता है उसके सूत्रधार बने और मनुस्मृति के रचनाकार भी यही मनु है। लेकिन मनु के जीवन काल के विषय में कोई निश्चित मत का निर्धारण करना बहुत कठिन है। ये बात बहुत सही नहीं प्रतीत होती कि जल प्रलय हुई और उसके बाद में अकेले मनु बचे और उन्होंने एक संगठित समाज का निर्माण कर लिया, ऐसा थोड़ा सा मुश्किल लगता है। ऐसा माना जा सकता है कि जो पौराणिक आख्यान हैं यानी कथाएँ हैं, उनमें मनु परंपरा का उल्लेख है, जिससे मानव सभ्यता का सूत्रधार होने के कारण मनु सामाजिक व्यवस्था की व्याख्या और विधियों की संहिताबद्ध तरीके से संस्थागत रूप में उसकी प्रस्तुति करने वाले एक प्रतीक बन गए। और ये मनु परंपरा जो है, इसने इसके बाद आने वाले मनु जो थे उन्होंने मनुस्मृति की रचना की। वैदिक स्मृति, वैदिक साहित्य, स्मृतियाँ, महाकाव्य, नीति शास्त्र और जो अन्य प्राचीन भारतीय राजनीतिक विचार के स्रोत हैं, उनमें ये स्वीकार किया गया कि स्मृति साहित्य में विशेष महत्व रखती है और इन स्मृतियों में सबसे महत्वपूर्ण है मनुस्मृति। स्मृति का अर्थ है जिसको याददाश्त के माध्यम से आगे बढ़ाया जाता है, यानी जिन्हें याद रखा गया, जिसने कहा उसको याद रखा और उसने अपनी याददाश्त के आधार पर उसको और आगे बढ़ा दिया। मनुस्मृति की रचना काल के बारे में भी कोई एक विचार नहीं है। डॉक्टर विनय कुमार सरकार मनुस्मृति को 150 ईसा पूर्व का ग्रंथ मानते हैं, तो डॉक्टर सालेटोर इसकी रचना का काल 1900 ईसा पूर्व से 1800 ईसा पूर्व बताते हैं। वहीं पर मैक्स मूलर ने इसे ईसा के पश्चात चौथी शताब्दी के बाद की रचना माना है, यानी बहुत अंतर आ गया इसकी रचना के काल में। किंतु मैं, मैं जो मैक्स मूलर हैं उनके शिष्य थे जॉर्ज हुलर। उन्होंने मैक्स मूलर के बहुत सारी किताबों का संपादन भी किया है। उन्होंने इसे ईसा के बाद दूसरी शताब्दी का माना है। डॉक्टर बेनी प्रसाद भी इसी को सर्वाधिक व्यवहारिक मानते हैं।
अगर हम मनुस्मृति की विषय वस्तु की बात करें तो मूल रूप से ये राजनीतिक ग्रंथ नहीं है। इसकी जो विषय वस्तु है वो बहुत व्यापक है और इसमें सामाजिक व्यवस्था के सभी पक्षों का बहुत गहन अध्ययन दिया हुआ है। एक आचार संहिता एक तरह से हम कहें तो इसमें सामाजिक जीवन की प्रस्तुत की गई है, जिसके साथ साथ राज्य की उत्पत्ति भी आती है, राज्य के कार्य भी आते हैं, संप्रभुता भी आती है और विदेश नीति भी आती है। इसके अध्यायों को बारह भागों में बांटा गया है, यानी मनुस्मृति में बारह अध्याय हैं। राज्य को मनुस्मृति सामाजिक व्यवस्था की एक अनिवार्य और महत्वपूर्ण उपव्यवस्था के रूप में मानते हैं, यानी सामाजिक व्यवस्था महत्वपूर्ण है और उसमें राज्य एक महत्वपूर्ण उपव्यवस्था मात्र है। पहला जो अध्याय है वो संसार और विभिन्न प्राणियों की उत्पत्ति का है। द्वितीय अध्याय में संस्कार विधि, ब्रह्मचर्य, व्रत विधि, गुरु के प्रति किस तरह से हमें नमन करना है उसकी विधियाँ हैं। तीसरे अध्याय में ब्रह्मचर्य की समाप्ति के बाद में पंचयज्ञ, नित्य श्राद्ध विधि आदि है। चौथे अध्याय में ऋतु ब्रह्मचर्य, जीविकाओं के लक्ष्य, गृहस्थ जीवन के नियम। पंचम अध्याय में भक्ष्य और अभक्ष्य, यानी क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए, मनुष्यों के द्वारा कैसे शुद्ध रहन सहन को के नियमों का पालन किया जाए। छठे अध्याय में वानप्रस्थ और संन्यास आश्रम का वर्णन है। तो सप्तम अध्याय में व्यवहार, यानी मुकदमों के निर्णय कैसे हो, सरकार या राज्य कर को ग्रहण कैसे करेगी, कर कैसे लेगी, राज्य धर्म क्या है, इसका वर्णन है। आठवें अध्याय में न्यायालयों का वर्णन है कि किस तरह से साक्ष्य आदि के आधार पर निर्णय किए जाएंगे। नौवें अध्याय में वैवाहिक संबंधों से संबंधित विधि है, संपत्ति का विभाजन किस तरह से होगा, अपराधों का निवारण कैसे होगा, वैश्य और शूद्र के अपने धर्म के अनुष्ठान उसमें दिए हुए हैं। दशम अध्याय में विभिन्न जातियों की उत्पत्ति, आपत्ति काल में मनुष्य के कर्तव्य, ग्यारहवें अध्याय में पापों के निवृत्ति की विधि, अंतिम बारहवें अध्याय में कर्म के अनुसार मनुष्य के तीन उत्तम, मध्यम और अधम प्रकार की सांस्कृतिक सांसारिक गतिविधियों, आत्मज्ञान और मानवीय गुण दोषों और नैतिक मूल्यों का विस्तार से वर्णन किया गया है। इस तरह से अगर हम देखें तो मनुस्मृति मानव जीवन के सभी पहलुओं को पूरी तरह से प्रस्तुत करती है और एक आचार संहिता के रूप में दी गई है। इसकी जो विषय वस्तु है ये बेहद व्यापक है और अगर हम इसके माध्यम से अध्ययन करें राज्य की उत्पत्ति का, क्योंकि हमें राजनीति विज्ञान में इसका अध्ययन करना है तो राज्य का अध्ययन आवश्यक है, तो राज्य की उत्पत्ति के संबंध में हम पढ़ेंगे कि ये क्या कहता है।
देखिए, मूल रूप से हम लोग जो सिद्धांत पढ़ते हैं राज्य की उत्पत्ति की, के उसमें मनुस्मृति का जो सिद्धांत है वो हमें ऐसा लगता है कि दैवीय उत्पत्ति के सिद्धांत का प्रतिपादन करता है, क्योंकि मनु का मानना है कि इस संसार में राज्य के नहीं होने पर बलवानों के डर से, यानी शक्तिशाली के डर से, प्रजा में व्याप्त असुरक्षा के कारण संपूर्ण संसार की रक्षा के लिए ईश्वर ने राजा की सृष्टि की, यानी राजा को बनाया गया। यहाँ राज्य नहीं है, राजा बनाया गया। ये स्पष्ट है कि मनु ने राज्य की उत्पत्ति के स्थान पर राजा की उत्पत्ति का उल्लेख किया है। यहाँ ये भी पता चलता है कि राजा और राज्य को एक तरह से पर्यायवाची शब्द के रूप में प्रयुक्त किया है, किंतु इसका अर्थ ये नहीं है कि मनु शासक के रूप में राजा और संप्रभु राज्य के रूप में कोई भेद नहीं करते। वो दोनों को अलग-अलग भी बताते हैं। आगे हम पढ़ेंगे इसके बारे में। मनु ने राज्य की उत्पत्ति से पहले की जो स्थिति थी, यानी राजा को जब ईश्वर ने बनाया उससे पहले की जो उन्होंने अवस्था दी है वो मत्स्य न्याय की थी, बहुत भयानक स्थिति थी। और एक संप्रभु संस्था के रूप में जब राज्य अस्तित्व में आता है और एक शासक आता है अस्तित्व में, तो संपूर्ण मानव समुदाय शासक और शासित के रूप में विभक्त हो जाता है। तो इस तरह से राजा की उत्पत्ति से राज्य का जन्म हुआ और जो समाज है वो शासक और शासित में बदल गया। उससे पहले अराजक स्थिति थी, जो शक्तिशाली थे वो प्रजा को असुरक्षित रखते थे, उनको डरा के रखते थे। एक तरह से हम ये कहें कि वो अपने अनुसार शासन को चलाते थे। शासक की जो दैवीय उत्पत्ति है उसमें मनु ने ये कहा है कि वो आठ देवताओं के नित्य अंश को लेकर राजा की सृष्टि करते हैं। यानी ईश्वर ने जो राजा की सृष्टि की है वो आठ देवताओं के अंश से की है। यहाँ पर देवताओं को राजा नहीं बनाया, ये बात हमें स्पष्ट रूप से समझने की है। यानी राजा देवता नहीं है, देवता के गुण को लिए हुए है, देवता के गुण को धारण किए हुए है, यानी वो गुण उसमें होने चाहिए जो देवताओं में होते हैं। जो राजा बनेगा वो, ये राजा मनु कहते हैं देखने वाले के नेत्र और मन को सूर्य के समान संतप्त करता है, अथवा पृथ्वी, अतः पृथ्वी पर इसे कोई भी देखने में समर्थ नहीं होगा, क्योंकि ये बहुत तेजवान होगा, विभिन्न देवों के, देवताओं के अंश से बनता है। मनु का जो कथन है वो ये कहता है कि राजा जिस सत्ता का प्रतिनिधित्व करता है उसे मनुष्यों द्वारा चुनौती नहीं दी जा सकती, यानी वो एक संप्रभु शक्ति का प्रतीक है।
और जिन शक्तियों की उन्होंने बात की है, आठ देवताओं की जो उन्होंने बात की है, वो कौन है? वो है इंद्र, वायु, यम, सूर्य, अग्नि, वरुण, चंद्रमा और कुबेर। ये सभी प्राकृतिक शक्तियाँ हैं एक तरह से। इंद्र, वायु, यम, सूर्य, अग्नि, वरुण, चंद्रमा, हम सभी को जानते हैं ये सभी प्राकृतिक शक्तियाँ हैं, प्रकृति में ये शक्तियाँ मौजूद हैं और कुबेर को धन का देवता माना जाता है। ऐसा लगता है कि मनु ने राजा शब्द का राज्य के अर्थ में प्रयोग किया है। राजा के साथ दिव्य शक्ति को जोड़ा है और वो ये कह देना चाहते हैं इसके माध्यम से कि राज्य की शक्ति का कोई भी अतिक्रमण नहीं कर सकता, उसका विरोध कोई भी नहीं कर सकता। अगर कोई ऐसा करता है तो उसके गंभीर परिणाम होंगे। मनु कहते हैं, अग्नि जिस तरह से असावधानी से स्पर्श करने वाले व्यक्ति को जलाती है, किंतु राजाग्नि चिर संचित धन संपदा सहित समस्त कुल को जला देती है। तो राजा शब्द का संस्थागत प्रयोग किया है, जिसका अर्थ है शक्ति और प्रभाव। ये राज्य सत्ता का प्रतीक है, ये व्यक्ति का प्रतीक नहीं है, राज्य सत्ता का प्रतीक है। यानी राज्य सत्ता पर जो भी व्यक्ति बैठा है वो एक तरह से देवताओं की शक्ति से पूरी तरह से संचालित होगा। साधारण मनुष्य मानकर राजा के पद पर कोई भी व्यक्ति राजा का जो है अपमान नहीं करेगा, बल्कि उसे एक दैवीय शक्ति का प्रतिनिधि मानेगा। एक तरह से हम देखें तो मनु ने राज्य की उत्पत्ति की प्रक्रिया का बहुत व्यवस्थित विवेचन नहीं किया है, जैसे हम पश्चिमी देशों के आगामी विवेचन में देखते हैं, उस तरह से विचारों में बहुत ज़्यादा स्पष्ट रूप से, व्यवस्थित रूप से इसको नहीं बताया है। राज्य की उत्पत्ति के मामले में ईश्वरीय हस्तक्षेप का संकेत देते हुए ये बताने का प्रयास जरूर किया है कि जनता की गतिविधियों के उद्देश्यपूर्ण नियंत्रण का विचार सामान्य मानवीय विवेक की तुलना में उच्चतर और श्रेष्ठ है। शासन के मूल विचार की श्रेष्ठता को ही मनु ने दिव्यता के रूप में परिभाषित किया है। मनु शासक की निरंकुशता का समर्थन नहीं करते। मनु द्वारा राज्य संस्थाओं के, राज्य संस्था के साथ जो दिव्यता दी गई है वो वास्तव में राज्य सत्ता की दिव्यता है।
राजा की नहीं है। मनु ने राजा को केवल ऐसे अभिकर्ता के रूप में बताया है जो निर्धारित उद्देश्यों के लिए दिव्य सत्ता का समय विशेष पर उपयोग करता है। राजा की शक्ति को दिव्यता से जोड़ते हुए उसके दायित्वों के रूप में उन्होंने परिभाषित किया है। जैसे इंद्र वर्षा करता है, उसी प्रकार राजा को इंद्र व्रत का पालन करते हुए जनता पर समृद्धि और कल्याण की वर्षा करनी चाहिए। जिस प्रकार सूर्य आठ मास में किरणों के द्वारा जल का ग्रहण करता है, परंतु बदले में वो प्रकाश देता है, तेज देता है, उसी प्रकार से सूर्य व्रत का पालन करते हुए प्रजा से कर ग्रहण जरूर करना चाहिए, लेकिन उनके कल्याण को निश्चित रूप से पूरा करना चाहिए। जिस प्रकार वायु सब प्राणियों में प्रवेश करती है, विचरण करती है, उसी प्रकार राजा को भी गुप्तचरों के माध्यम से सर्वत्र प्रवेश कर स्थिति का पता रखना चाहिए। जिस प्रकार यमराज समय आने पर अपने प्रिय और अप्रिय सभी को समान मानते हुए उनके प्राण हर लेता है, उसी प्रकार राजा को भी यम व्रत का पालन करते हुए अपराध करने पर प्रिय और अप्रिय सबको दंडित करना चाहिए। जिस प्रकार बंधन के योग्य पुरुष वरुण के पाश में बंध जाते हैं, उसी प्रकार विधि का उल्लंघन करने पर राजा को भी कार्य करना चाहिए। जिस प्रकार पूर्ण चंद्रमा को देखकर मनुष्य हर्षित होता है, उसी प्रकार राजा का व्यवहार ऐसा होना चाहिए कि प्रजा और प्रकृति की सभी विधाएँ उसको देखकर खुश हो, हर्षित हो। अग्निव्रत को धारण करते हुए राजा को अग्नि की तरह प्रचंड और असह्य तेज धारण करना चाहिए ताकि अपराधी और दुष्ट मंत्रियों का वध किया जा सके। जिस प्रकार पृथ्वी सब प्राणियों को समान भाव से धारण करती है, उसी प्रकार पृथ्वी व्रत का पालन करते हुए राजा को भी समस्त प्रजा का समान रूप से पालन करना चाहिए। तो इस तरह से जो राजा का कर्तव्य है वो यहाँ स्पष्ट किया गया है। दैवीय शक्ति से युक्त राजा बना करके राजा को देवता नहीं बनाया गया, लेकिन देवताओं के गुणों को उसमें समाहित किया गया और उसी प्रकार राजा को कार्य करना है। और जो सत्ता है उसकी, वो राज्य की सत्ता है, वो व्यक्ति विशेष की सत्ता नहीं है। उसे उस सत्ता का उपयोग जनता के हित में करना है। मोटे तौर पर अगर हम देखें तो मनुस्मृति में राज्य की सत्ता को अति मानवीय और दिव्य मानते हुए इस दिव्यता को शासक के लोक कल्याणकारी दायित्वों की पवित्रता के रूप में परिभाषित किया गया है। यानी यहाँ पर हम इसे कोई अंधविश्वासी राजा या अंधविश्वासी राज्य के रूप में नहीं देखेंगे, इसको हम एक बहुत ही मानवीय तरीके से व्यक्त करते हुए लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा के रूप में देखेंगे। आज के लिए इतना ही।